दोस्तों, अगर आप इंटरनेट की दुनिया के दीवाने हैं या फिर एक बच्चे के माता पिता है तो अपने tiktok के बारे में तो ज़रूर सुना होगा। जी हाँ, आजकल ही तो पूरे भारत में tiktok में धूम मचा रखी है, बल्कि सिर्फ भारत में ही नहीं, पूरे विश्व में tiktok के लगभग 500 मिलियन से भी ज़्यादा यूजर्स है। तो आखिर ये tiktok है क्या? तो दोस्तों, tiktok एक चाइनीज़ कंपनी है जिसे शुरू हुए अभी ज़्यादा समय नहीं हुआ है, लेकिन फिर ऐसे ही क्या है इस tiktok ऐप के बारे में जिसने लोगों को और बच्चों को भी अपना दीवाना बना रखा है। तो हमारी आज की वीडियो इस tiktok ऐप पर इसकी सफलता पर है, तो कहीं जाएगा नहीं, आज जान ही लेते हैं कि यह tiktok आखिर है क्या। tiktok असल में बाइट डांस कंपनी का एक हिस्सा है। यह बाइट डांस कंपनी 2012 साल से शुरू हुई थी, लेकिन बाइट डांस नाम की यह कंपनी सिर्फ tiktok ही नहीं चलाती, बल्कि इसका टाटियो नामक एक बहुत ही मशहूर न्यूज़ प्लेटफॉर्म भी है, जिसे 2040 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया है। साथ ही यह कंपनी शिगवा वीडियो, टॉप बज और बज वीडियो की भी मालिक है, यानी सारी उंगलियां घी में और सिर कढ़ाई में। एंटरटेनमेंट, वीडियो, न्यूज़ हर प्लेटफॉर्म पर पकड़ बनाने की बाइट डांस कंपनी की कोशिश है। बाइट डांस के सीईओ काफ़ी दिमाग वाले इंसान है, वरना इतना कम समय में किसी कंपनी में इतना मशहूर होना मुश्किल है। तो बाइट डांस कंपनी के सीईओ और फाउंडर का नाम है जांग यिमिंग। यिमिंग 35 साल के है, अपनी सफलता अपने बल पर पाई है, लेकिन यिमिंग के बारे में आपको ज़्यादा कोई खोज खबर तो नहीं मिलेगी, क्योंकि यिमिंग इंटरव्यू देने को शौकीन नहीं है। आज तो आज हम यिमिंग के बारे में आपको जो भी जानकारी देंगे वह उनके गिने चुने इंटरव्यूज के बेसिस पर होगी। यिमिंग को बचपन से ही सफल लोगों के बारे में जानने का, उनके बारे में पढ़ने का बड़ा शौक रहा था। इसका मतलब यह है कि अगर आप यह चैनल और इसके वीडियो देख रहे हैं तो आप भी ज़िंदगी में सफल होने का जज्बा रखते हैं। यिमिंग लोगों से ज़्यादा घुलते मिलते नहीं, क्योंकि वह उन लोगों में से है जिन्हें हालचाल पूछने के बाद आगे क्या बात करे यह समझ ही नहीं आता। बल्कि स्कूल के दोस्त जब साथ मिलते हैं तो उस समय भी वह अपना इंट्रोडक्शन यह कहकर करवाता है कि हेलो, तुम्हें याद है मैंने तुम्हारा कंप्यूटर इंस्टॉल किया था। सुनने में भले ही अजीब लग रहा है पर यह सच है। और कॉलेज के समय में उन्होंने कई वेबसाइट्स बनाई और कई टेक ट्रबल शूटिंग भी की ताकि वह कुछ एक्स्ट्रा पैसे कमा सके। और क्या आप जानते हैं, ऐसा करते हुए उन्हें पैसों से भी ज़्यादा कीमती कुछ मिला और वह उनकी लाइफ पार्टनर यानी उनकी पत्नी। इसे कहते हैं ना एडेड बोनस।
यीमिंग ने अपने टाटियो नाम के न्यूज़ ऐप की शुरुआत 2012 साल में की और इसके बाद उनकी बाइक डांस कंपनी ने दिसंबर 2017 साल में फेमस ऐप म्यूजिकली को एक बिलियन डॉलर में खरीद लिया और अगस्त तक इस ऐप में कुछ मेजर चेंजर कर इस tiktok के नाम से मार्केट में धूम मचाने छोड़ दिया। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि म्यूजिकली कहाँ गायब हो गया और उसकी जगह tiktok कैसे आ गया। तो दोस्तों, असल में tiktok ही म्यूजिकली है। वैसे tiktok ऐप इतना मशहूर है कि आजकल के नौजवान भी इस पर वीडियो बनाते तकते नहीं। तो जिसने इस ऐप को बनाया है, क्या उसने कभी खुद का भी कोई वीडियो इस पर पोस्ट किया? तो जवाब है नहीं, क्योंकि जांग यीमिंग तो बस इस पर वीडियो देखा करते थे, उन्होंने कभी इस पर अपना कोई वीडियो नहीं डाला। लेकिन 2017 साल के बाद उन्होंने अपना मैनेजमेंट टीम के मेंबर्स से कहा कि वे सभी अपने अपने tik tok videos बनाएंगे और उन्हें एक गोल दिया गया कि उन्हें तय किया समय में अपने videos पर कम से कम इतने नंबर ऑफ लाइक चाहिए। अगर वह निर्धारित समय में इतने लाइक अपने वीडियो पर नहीं जुटा पाते तो उन्हें सजा के तौर पर पुशअप्स करने पड़ेंगे। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। एक ऐसा बांस जो एम्प्लॉय से टारगेट पूरा ना कर पाने की सज़ा के तौर पर पुशअप्स करवाता है। tiktok एक वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म है जहां पर हर वीडियो लगभग 15 सेकंड का होता है और आप इसमें खेल, खाना पकाना, नाचना, गाना, यात्रा, फैशन और भी किसी भी चीज़ पर वीडियो बना सकते हो और इसमें म्यूज़िक और स्पेशल इफेक्ट भी डाल सकते हैं और इस वजह से यह बहुत ही एंटरटेनिंग भी है। tiktok भले ही चाइना से आया हो, लेकिन यह किसी बहुत बड़ी चाइनीज़ कंपनी का ऐप नहीं है, बल्कि यह वहाँ की एक छोटी कंपनी वाइट डांस का ऐप है। इस कंपनी ने 2016 साल में tiktok को लॉन्च किया था। तो दोस्तों, इतने कम समय में इतनी बड़ी सफलता पा लेना यह सिर्फ जांग यीमिंग की मेहनत का ही है नतीजा नहीं, बल्कि उनकी लीडरशिप क्वालिटी और उनके बिजनेस स्किल्स को भी दर्शाता है। इसका मतलब यह है कि अगर आप अपने काम में मेहनत, लगन और ईमानदारी के साथ साथ होशियारी भी दिखाई तो आप कम समय में तरक्की पा सकते हैं, अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं। बस आपको अपनी फील्ड में और बेहतर बनने की ज़रूरत है और उसमें नए एडवांसमेंट लाने की ज़रूरत है।